चले खबरों में आगे बढ़ते बताते चले स्पेशल रिपोर्ट में कि गजा के युद्ध को 200 से ज्यादा दिल हो चुके हैं और अब बड़ी खबर ये है कि इसे युद्ध में चीन कूद पड़ा है चीन के आने से सबसे बड़ा खत्रा इसराइल पर मटराने लगा है चीन ने फिलस्तीनियों के दो गुटों हमास और फतह का आपस में समझाता करा दिया है इस बड़ी डील के बाद अब गज़ा से लेकर तेल अवीब तक इसराइल को डबल आटाक की वार्निंग मिली है देखे रिपोर्ट गाजा युद में गुदा चीन अब फस गया इसराइल 200 दिन की जंग के बाद इसराइल के लिए गाजा युद एक बार फिर नासूर बनता जा रहा है हालात ये हो गए हैं कि अभी तक गाजा पट्टी को पूरी तरहां से कबजे का प्लान पूरा भी नहीं हुआ है और इधर गाजा से सटे रफा में इसराइली सेना ने बहुत बड़ा उपरेशन शुरू कर दिया है पिछले 15 दिनों के अंदर इसराइली सेना ने रफा में दो जबर्दस्त और बेहत खुनी हमले किये हैं जिससे सबसे ज्यादा फिलिस्तीनी महिलाएं और बच्चे मारे गए हैं लेकिन इस बीच आरते हमास ने चीन की मदद से ऐसा ख़दम उठाया है जो इसराइल पर बहुत भारी बढ़ सकता है दावों के मताबिक गाजा युद्ध में एक तरहां से चीन कूट पड़ा है और चीन ने अब हमास के लड़ाकों और फिलस्तीन में मौझूद फत्य समर्तखों को एक साथ पलिस्तीनीों को बचाया जा सके हम आपको बता दें कि इसराइल के दो दुश्मनों की चीन ने दोस्ती करा दी है हमास और फतेह अब मिलकर इस्राइल का मुकाबला करेंगे हमास फतेह एक साथ रफा में डबल अटैक इन चुंपां याउचिं पालसितान मिंजू जेफां यूंदों हो इसलान टीकां तुम्ज़ दैबिया रिचेन लाइजिंच चोशां हम आपको बता दें कि फिलिस्तीन में दो गुठें जो फिलिस्तीनियों के हक के लिए जंग कर रहे हैं ये हैं फिलिस्तीनी समूफ फतेह और हमास फिलिस्तीनी समूफ फतेह और हमास लगबग दो दशक से एक दूसरे के कट्टर दुश्मन रहे हैं लेकिन अब चीन ने इसराइल के खिलाफ फिलिस्तीनी समूफ फत्य और हमास को एक साथ ला दिया है दोनों को इसराइल के खिलाफ एक जुट कर दिया है चीनी विदेश मंतराले के प्रवक्ता लिन जियान का दावा है कि फिलिस्तीनीों की खातिर फत्य और हमास ने दुश्म अब आप जान लीजिए कि हमास और फते के समझोते से इसराइल को क्या नुकसान होगा पश्रिमी मीडिया के मताबिक और कुछ घाजा युद के जानकारों के मताबिक अब तक इसराइल की खूफी आइजनसी मुसाद और शिन्बेद घाजा में इसलिए कामयाब हो रही है क्योंकि हमास लड़ावों की मुगबरी में फिलिस्तीनी गुड फते समर्तकों का जबरदस्त हाथ था जो हमास के टॉप कमांडर्स की मुगबरी कर रहे थे लेकिन समझोता हो जाने के बाद अब हमास और फते समर्तक मिलकर इसराइली सेना पर हमला करेंगे क्योंकि रफा में इसराइल ने हमले बहुत तेस कर दिये है जरा इस एनिमेशन से समझे क्यों रफा में इसराइली आपरेशन को कुनी युद्ध कहा जा रहा है घाजा पट्टी के दक्षिनी शहर रफा में इसराइल बड़ा आपरेशन करने जा रहा है जिसकी वज़ा से 23 लाग की आबादी वाले इस इलाके में बहानक खुन खराबा होगा यहां हमास के लड़ाकों से ज्यादा आम इनसान मारे जाएंगे 15 दिन के अंदर इसराइल के आईडियेफ ने रफा में भीशन हमले कियें जिसमें लगबग 50 के करीब फिलिस्तीनी मारे गए है अब रफा में दुनिया वो कूनी मंजर देखने जा रही है जिसकी कलपना करना भी मुश्किल है चीन बेशक हमास और फते के बीच समझौता करा चुका हो लेकिन जमीन पर चल रही जंग में इसराइल को हराना जरा भी आसान नहीं है घाजा पट्टी में 35,000 से ज्यादा फिलिस्तीनी मारे जा चुके है हमास के लडाके अभी भी इसराइली सेना पर घाजा पट्टी और रफा इलाके से हमले करने में जुटे हैं सुरंगों का नेटवर्क अभी भी मौजूद है जहां से हमास के लडाके हमले कर रहे हैं अब सवाल उटता है कि 200 दिन की जंग के बाद भी हमास अभी तक इसराइल के सामने घुटे ने क्यों नहीं टेक रहा है इसके पीछे है हमास के वो नेता जो आखरी सांस तक इसराइल से जंग करने पर आमादा है हमास पते एक साथ रफा में डबल अटैक हमास के जिन्दा चार्ट टॉप कमांडरों की वज़ा से गाजा युद्ध लगातार 200 दिन से चल रहा है हमास का शील्ट स्नेता इसमाईल हानिया है जो अभी तक जिन्दा है दूसरे नमबर पर यहिया सिन्वार है जिसे खान युनुस का कसाई कहा जाता है जो सुरंग युद्मे बेहत माहिर है वो भी अभी तक जिन्दा है तीसरे नमबर पर मुहम्मद दाईफ है जो हमास अंदोलन की सेन निशा का इस अल्दीन अल्कासम ब्रिगेट का चीफ है और अभी तक जिन्दा है और चौता है हमास का नेता खालिद मिशाल जो हमास की विदेश में राजनीतिक बियोरो का प्रमुक है जो जिन्दा है अब देखना होगा रफा पर इसराइल के बड़े हमले से पहले हमास और पते गुट के लड़ाके इसराइली को राम को रोक पाते हैं या नहीं